आज की इस धमाकेदार वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GZZ versus MSW cricket match के dream11 team prediction के बारे में। सो, इस वीडियो में मैं आपको बेस्ट विनिंग टीम बना के देने वाला हूँ, साथ ही कितने बल्लेबाज लेने हैं, कितने गेंदबाज लेने हैं, किसे कैप्टन बनाना है, किसे वाइस कैप्टन बनाना है, सब कुछ आपको डिटेल में इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखिएगा। सो, जैसा कि आप सबको पता है कि यूरोपियन क्रिकेट सीरीज माल्टा चल रही है 2023 की, और ये चौदहवां मैच है उस सीरीज का, और ये मैच होने वाला है Marsa sport club Marsa Malta में। सो, इस मैच की पूरी डिटेल मैं आपको दे दूं। गोजो जालमी के बीच, गोजो जालमी का मैच मसीडा वॉरियर के बीच में होने जा रहा है। आज 9 नवंबर 2023 को दोपहर को 3 बजे ये मैच शुरू होगा मार्सा स्पोर्ट क्लब में। मैच का पूर्वावलोकन अगर अपन करें तो मसीडा वॉरियर ने इस सीजन का अपना पहला मैच खेल रही है। मसीडा वॉरियर ने अपने पिछले 5 मैचों में 2 मैच जीते हैं और 3 हारे हैं, जबकि गोजो जलमी ने इस सीजन का अपना पहला मैच खेल रही है। गोजो जलमी ने अपने पिछले 5 मैचों में 3 मैच जीते हैं और 2 हारे हैं। अंक तालिका आपके सामने है, अंक तालिका आप देख सकते हो। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं सो Marsa sport club Marsa Malta में ट्रैक काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद मिल सकती है। पिछले 12 मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर 116 रन है। Marsa sport club Marsa Malta में पिच काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाजों और गेंदबाजों दोनों को ही मदद मिल सकती है। इस मैदान पर तेज गेंदबाज काफ़ी सफल हो रहे हैं। उन्होंने इस मैदान पर कुल गेंदबाजी फैंटेसी अंक का एक बड़ा हिस्सा अर्जित किया है, इसलिए अपनी फैंटेसी टीम के लिए तेज गेंदबाजों को चुनना एक अच्छा विकल्प होगा। सीधे मुकाबलों की बात करते हैं इन दो टीमों के बीच में, तो इन दो टीमों के बीच खेले गए 3 मैचों में मसीडा वॉरियर को उनके सभी मैचों में हार मिली है। गोजो जलमी के खिलाफ मसीडा वॉरियर का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, हमें लगता है ये रुझान जारी रहेगा। दोनों टीमों ने अब तक अपनी अपनी टीम के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक बनाए। अब 3 बल्लेबाज विकेटकीपर के बारे में बात करते हैं। पहला है रॉकी दाइनिस, 5 मैच खेले 93 रन बनाए। दूसरा है सवाब खान, 4 मैच खेले 2 रन बनाए, 6 विकेट लिए। तीसरा है जिसान खान, इन्होंने 5 मैच खेले 120 रन बनाए। बात करें 3 गेंदबाजों की तो पहला निकल के आता है महबूब अली, इन्होंने 3 मैच खेले 126 रन बनाए, 3 विकेट लिए। दूसरा निकल के आता है सिजिल जॉय, 3 मैच खेले 15 रन बनाए और 4 विकेट ले चुके। तीसरा खिलाड़ी है शकीर अफरीदी, 4 मैच खेले 20 रन बनाए और 6 विकेट ये ले चुके हैं। बात करते हैं ऑलराउंडर खिलाड़ियों की, सो पहला है सजीत सुकुमरन, तीन मैच खेले, नौ रन बनाए और चार विकेट ये ले चुके हैं। दूसरा है वकार महमूद, चार मैच खेले, एक रन बनाए, तीन विकेट ले चुके हैं। तीसरा खिलाड़ी है अजीन सोमान, तीन मैच खेले, उन्नीस रन बनाए और एक विकेट इन्होंने ले लिया है। अब कप्तान और उपकप्तान के सुझाव की अपन बात करते हैं। सो कप्तान के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे जो खिलाड़ी बढ़िया लग रहा है वो है महबूब अली। लास्ट मैच में भी 44 रन इन्होंने बनाए, बढ़िया परफॉर्मेंस लग रही है इनकी। ओवरऑल इनका एवरेज भी काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा वाइस कैप्टन के लिए आप जा सकते हैं यहाँ पे सिजीत जॉय के साथ में। बात करते हैं दोनों टीमों के स्क्वाड की, तो देख सकते हैं msw का स्क्वाड एंड GZZ का स्क्वाड भी आपके सामने है। अब बात करते हैं यहाँ पे फैंटेसी टीम सुझाव की। सो विकेट कीपर के तौर पे रॉकी डाइनिस एंड इजाज अहमद को अपने को लेना है। बल्लेबाज के तौर पे जिसान खान और दिव्येश कुमार को लेना है। ऑलराउंडर के तौर पे सिजिल जो है, महबूब अली, सजीत कुमारन एंड अजीन सोमान को लेना है। गेंदबाज के तौर पे वकार महमूद, सवाब खान और सेबिन जोसेफ को लेना है। कप्तान के तौर पे आप रॉकी डाइनिस को बना सकते हो एंड उप कप्तान सवाब खान को आप बना सकते हो। आप जो चाहे चेंजेज इसमें कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। सो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए। चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.